नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Sharma Angrish आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल Advocate Angrish में। दोस्तों, आपको कानूनी नोटिस के बारे में जानना बिल्कुल चाहिए, क्योंकि आज के समय में ऐसा हो ही नहीं सकता कि कभी किसी को या फिर उनके रिश्तेदार या फैमिली वालों को कानून की तरफ से यानी कि कोर्ट की तरफ से या किसी एडवोकेट की तरफ से कोई नोटिस आए ना, और इस कंडीशन में उन्हें आगे क्या करना होता है, हो सकता है उन्हें इस चीज़ के बारे में नॉलेज भी ना हो। और दोस्तों, आज के इस मॉडर्न टाइम में आप भी जानते हो कि किसी के साथ भी कभी भी धोखाधड़ी हो सकती है, तो ये बात भी संभव है कि आपको कभी भी किसी को legal notice भेजने की ज़रूरत पड़ सकती है। इसलिए आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि legal notice के प्रभाव क्या-क्या होते हैं और आप legal notice को किस तरह से भेज सकते हैं, और अगर आपको कोई legal notice आया है तो आपको उसके बाद कौन-कौन से स्टेप लेने होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग में मैं आपको बता देना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए रोजाना लीगल एडवाइस से जुड़ी वीडियोस लाते रहते हैं। दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग में हम सबसे पहले बात करेंगे कि किसी कानूनी नोटिस के प्रभाव कितना ज़्यादा होता है। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं सेंडर की तरफ से, यानी कि भेजने वाले के लिए। एक कानूनी नोटिस भेजने वाले को अपनी शिकायतों और बारीकियों का संवाद करने के लिए एक माध्यम प्रदान करता है। यह मूल रूप से रिसीवर को चेतावनी भी देता है कि यदि वह भेजने वाले को शांत करने के लिए आवश्यक कार्रवाई नहीं करता, यानी कि जो उसकी उस सामने वाले से डिमांड है वो उसको पूरी नहीं करता, तो इसके खिलाफ एक कानूनी सहारा भी लिया जा सकता है, यानी उसके खिलाफ इसके बाद एक कानूनी एक्शन लिया जा सकता है। जैसे कि दोस्तों, चेक का डिसऑनर के उदाहरण में कानून के खिलाफ मुकदमा चलाने से पहले उस व्यक्ति को कानूनी नोटिस भेजना जरूरी होता है, ताकि वो समय रहते उसके जो अमाउंट है, जो उसने चेक बाउंस करा है या फिर चेक का डिसऑनर किया, वो उसे समय रहते उस व्यक्ति को प्रोवाइड करा दे। अब दोस्तों, वीडियो में आगे बताता हूं कि कानूनी नोटिस भेजने के लिए कौन-कौन से स्टेप होते हैं। दोस्तों, legal notice विभिन्न कारणों की वजह से भेजा जा सकता है, जैसे किसी की लापरवाही के खिलाफ, किराएदार को बेदखल करने के लिए, प्रदान करने जैसी सेवाओं का लाभ उठाने के लिए भी legal notice भेजा जा सकता है। और इसके अलावा भी दोस्तों और भी कई सारी सिचुएशन होती है जहां पर आप legal notice भेज सकते हैं। दोस्तों, कानूनी नोटिस को एक सटीक अदालत प्रारूप में तैयार किया जाता है या फिर वहां पर एक वकील या कोई व्यक्ति द्वारा भी इसे भेजा जा सकता है। अब दोस्तों, वीडियो में आपको मैं कुछ बहुत ज़रूरी चीज़ें बताऊंगा, जैसे कि किसी भी नोटिस को सीधे रिसीवर को संबोधित किया जाना चाहिए और रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से रिसीवर के काम करने की जगह पर या फिर जहां पर वो रहता है वहां पर ही उसे भेजना चाहिए। दोस्तों, नोटिस भेजने के लिए प्रेरित घटनाओं का एक संप्रेषित अकाउंट दिया जाना चाहिए।
इसके बाद दोस्तों नोटिस में संबंधित सभी पिछले संचारों का स्पष्ट रूप से उल्लेख किया जाना चाहिए। रिसीवर के खिलाफ किसी भी कानूनी कार्रवाई करने से पहले रिसीवर को खुश करने के लिए उसे उचित समय दिया जाना बिल्कुल चाहिए ताकि वह क्रोध में कुछ उल्टा ना कर सके। रिसीवर को या तो उत्तर नोटिस भेजने का आवश्यक कार्रवाई करने के लिए समय दिया जाना चाहिए, जिसकी समय अवधि 30 से 60 दिनों के बीच आपको उसे देनी जरूर चाहिए। दोस्तों जो भी ये नोटिस भेजता है यानी कि प्रेषक को नोटिस की डुप्लीकेट कॉपी अपने पास जरूर रखनी चाहिए। अनिवार्य रूप से सभी कानूनी नोटिस में मामूली अंतर के साथ एक समान प्रारूप भी दोस्तों होता है। दोस्तों अगर आपको कोई कानूनी नोटिस मिला है तो वहां पर आप जवाब देने के लिए कौन कौन से कदम उठाएं। दोस्तों सबसे पहले आपको नोटिस को ध्यान से पढ़ना होगा कि आखिरकार उसमें कहना क्या गया है, इसका अर्थ क्या है और किन किन कार्यों को लेने की आवश्यकता यहाँ पर आपको है, चाहे वह नोटिस या किसी अन्य कार्रवाई का हो या फिर उत्तर हो। उदाहरण के लिए चेक के डिसऑनर से संबंधित नोटिस के मामले में कोई भी चिंतित है कि कोई भी भुगतान की आवश्यकता वाली रकम को बस सुलझा सकता है। एक अनुभवी वकील का आप यहाँ पर परामर्श जरूर लें, यानी कि एडवाइस आप जरूर लें और अपनी ओर से एक उत्तर नोटिस तैयार करने के लिए वकील से सभी आवश्यक जानकारी आप यहाँ पर प्रदान करें। अब नोटिस के प्रेषक को यानी कि जिसने आपको नोटिस भेजा है या फिर अदालत के बाहर मामले को सुलझाने या अदालत में मुकदमा चलाने का विकल्प चुन सकते हैं। किसी भी मामले में अपने वकील से अच्छी तरह से आप जानकारी प्राप्त कर लें ताकि आपके पास उपलब्ध सहायता मिल सके। दोस्तों वीडियो में हम आगे बात करेंगे कि आखिरकार जो legal notice को सेंड करता है यानी कि जो उसका उपभोक्ता है उसको क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों जो legal notice का सेंडर होता है और उपभोक्ता को केस लगाने के लिए समय निकालना पड़ता है, क्योंकि उपभोक्ता फॉर्म यानी कि कंज्यूमर फॉर्म एक छोटा सा भी छोटा केस कम से कम 6 महीने तक चलाता है। कभी कभी कई एडवोकेट ने 10,000 रुपये से लेकर 15,000 रुपये के लिए सालों तक इंतजार भी किया है। इसके बाद ही उनको पूर्ण रूप से निवारण मिला है। दोस्तों आप ये बात भी समझ लीजिए कि legal notice देने के बाद उपभोक्ता यानी कि जो उसका सेंडर है वो 15 दिन के बाद उपभोक्ता कोर्ट यानी कि कंज्यूमर कोर्ट में अपनी शिकायत दर्ज कर सकता है। ये 15 दिन इसलिए दिए जाते हैं ताकि विपक्षी पार्टी यानी कि जो आपका ओपोनेंट पार्टी है उसको यहाँ पर उनका लीगल समय मिल सके, यानी कि पर्याप्त समय मिल सके, ताकि यहाँ पर वो इन 15 दिन के समय के अंदर अपने रिप्लाई के बारे में सोच सकता है कि आखिरकार उसे इस legal notice का रिप्लाई कैसे देना है या फिर उसे कैसे ही इसको मामले को कोर्ट के बाहर ही निपटाना है। दोस्तों अगर आप यहाँ पर legal notice किसी सरकारी डिपार्टमेंट से संबंधित पार्टी को दे रहे हैं तो आपको कम से कम 60 दिन का इंतजार करना पड़ता है। यह इसलिए क्योंकि सरकारी कामों में बहुत काम होता है जिसके चलते यह समय दिया जाता है। दोस्तों legal notice के लिए किसी भी प्रकार लीगल सलाहकार की जरूरत नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, आप खुद भी रजिस्टर पोस्ट के जरिए legal notice सेंड करवा सकते हैं।
दोस्तों, मैं वीडियो के आगे आपको कुछ ऐसी बहुत महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा जो शायद ही आपको कोई ये बात बताता। दोस्तों, कुछ साथी वकील के नोटिस को कोर्ट का नोटिस बोल देते हैं, लेकिन ये एक अधूरा सच होता है दोस्तों। दरअसल नोटिस कुछ मामलों को आपस में सुलझाने का एक जरिया माना जाता है। कोर्ट में हजारों मामले दोस्तों पेंडिंग है। ऐसे में न्यायालय खुद चाहता है कि अधिकांश मामले आपसी सहमति से ही सुलझ जाएं। नोटिस भेजने को लेकर जितना अधिकार एक वकील को है, उतना ही अधिकार एक सामान्य आदमी को भी है। कुछ लोग समय की व्यस्तता के कारण वकील का सहारा लेते हैं या पार्टी को डराने के लिए नोटिस का सहारा लेते हैं। अब दोस्तों, मैं आगे आपको कुछ ऐसे कंसेप्शन बताता हूं जो लोगों ने अपने माइंड में गलत तरीके से बिठा लिए हैं। जैसे कि नोटिस आपको नहीं लेना चाहिए, ये लोगों ने अपने माइंड में बिठा लिया है। यदि रजिस्टर्ड डाक से नोटिस भेजा गया हो तो चाहे वह वकील भेजे या कोर्ट, सामने वाले व्यक्ति को नोटिस ले या ना ले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, यही माना जाता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अगर आप वहाँ पर नोटिस ले या फिर ना लें, इससे कुछ नहीं होता, क्योंकि कानून की नज़र में वो नोटिस आप तक पहुँच चुका है। ऐसे में दोस्तों आपको कोर्ट 15 दिन या फिर 1 महीने का समय देकर एक तरफा फैसला तक ले सकती है, और यदि वकील ने भेजा है तो 15 दिन या 30 दिन या फिर 45 दिन में कोर्ट के परिवाद दायर कर सकता है। दोस्तों यहाँ पर टाइम डिफरेंस इसलिए है क्योंकि दोस्तों ऐसा होता है कि अलग-अलग मामलों के लिए अलग-अलग समय निर्धारित होता है। दोस्तों दरअसल कुछ मामलों में सीधे कोर्ट सुनवाई नहीं करता और परिवादी से पूछता है कि आपने सामने वाले को समय दिया या फिर नहीं। दोस्तों आप इस बात को भी समझ लीजिए कि इस आधार पर परिवाद रद्द भी किया जा सकता है। कोर्ट भी दोस्तों पहले नोटिस भेजकर आपसी सुलह के लिए समय जरूर देता है। रजिस्टर डाक से अगर नोटिस भेजे जाते हैं तो इसे यहाँ पर रजिस्टर नोटिस कहते हैं। दोस्तों हो सकता है कि सामने वाला नोटिस के बदले नोटिस भेज दे या सवाल पूछे, ऐसे में नोटिस नोटिस का खेल भी इसके बाद स्टार्ट हो जाता है दोस्तों। अब दोस्तों इसके बाद बात करते हैं लेबर कोर्ट की सिचुएशन की। दोस्तों लेबर कोर्ट से सभी डरते हैं। वो ऐसा है क्योंकि इसमें कोई किंतु परंतु कर कोर्ट को भरमाने की गुंजाइश नहीं होती। कुछ कंपनियों के मालिक विदेश में होते हैं, ऐसे में नियुक्त या मैनेजर दोषी माना जाता है। यदि फैसले के उपरांत पैसे जमा नहीं हुए तो एक माह में कुर्की की कार्रवाई होती है, जिसे दोस्तों RRC भी कहते हैं। जर्नलिस्ट एक्ट 1955 में भी प्रांशिक कर्मचारियों की परिभाषा है। इस दायरे में आने वाले किसी भी व्यक्ति को आसानी से पार्टी बनाया जा सकता है, जिसमें संपादक, मैनेजर, ब्यूरो चीफ, मालिक कोई भी हो सकता है। सामान्यतः जिन कंपनियों के मालिक ऊंची पहुंच के होते हैं, ऐसे में नियोक्ता को पार्टी बनाया जाता है। अब ऐसे संस्थान में काम कौन करना चाहेगा जहां घर द्वार बिकने या दिवालिया होने की समस्या बनी रहती हो। फैसले के बाद यानी कि नियोक्ता पक्ष अपील में जाना चाहता है तो उस फैसले की आधी या पूरी राशि निचली अदालत में दोस्तों जमा कर दी जाती है। ऊपर से जितनी देरी होती है उस ब्याज और खर्च अलग से आपको देना पड़ता है, जो वादी के मांगने व अपना अधिकार जाने पर निर्भर किया जाता है।
दोस्तों, उम्मीद करता हूँ नोटिस से जुड़ी आज की वीडियो आपको बेहद अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और comment जरूर कीजिए। और दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो से जुड़ा कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे Instagram पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। मैंने अपने Instagram अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है दोस्तों। और दोस्तों, आप इस चीज़ का भी ज़रूर ध्यान रखें कि YouTube पर हर किसी के comment का रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता। अगर आपको सच में कोई सीरियस इशू है तो आप मुझे Instagram पर ज़रूर डायरेक्ट मैसेज कीजिए दोस्तों। और हाँ दोस्तों, अगर आप इसी प्रकार की कानूनी सलाह रोजाना प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबा दीजिए दोस्तों।